Hello friends, welcome back to my channel. तो वो कहते हैं ना, दूर के डोल सुहावने, grass is always greener on the other side. जी हाँ, आज मैं आपके साथ कुछ मन की बातें डिस्कस करूंगी। आप लोगों को लगता होगा कि ये लोग New Zealand रहते हैं या कोई भी फॉरेन कंट्रीज़ में जो लोग रहते हैं उनकी लाइफ बहुत ही हैपनिंग है, वो पार्टी करते हैं। आप उनकी फ़ोटोज़ देखते हैं Instagram पे, फेसबुक पे, और आपको लगता होगा यार ये तो बहुत ही लकी पीपल हैं जो कि फॉरेन कंट्रीज़ में अपना वेल सेटल्ड हैं। आज मैं आपको कुछ ऐसी डार्क रियलिटीज़ बताऊंगी जो वही बंदा आपके साथ शेयर करेगा जो कि एक्चुअली में फॉरेन कंट्रीज़ में रह रहा है और वहाँ से गो थ्रू होता है अपनी डे टू डे लाइफ में। अपनी Struggles शेयर करूँगी। तो आपको ये भी वीडियो में बताऊंगी कि हमारा क्या रीज़न है फॉरेन कंट्री में रहने का। तो अगर आप फॉरेन कंट्री में मूव होने का सोच रहे हैं, New Zealand में मूव होने का सोच रहे हैं, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा या कहीं पे भी, तो ये वीडियो आपको बहुत ही अच्छी इंसाइट्स देगा। वीडियो में मेरे साथ एंड तक बने रहिए और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो सबसे पहले अगर आप इंडिया से मूव होने का सोच रहे हैं, आपके पास ऑफ कोर्स वहाँ पर एक हाउस हेल्प होगी, ठीक है, जो कि आपके झाड़ू पोछा बर्तन कपड़े सब करके जाते होंगे। घर का इवन खाना भी वहाँ पर लोगों ने बनाने वाली रखी होती हैं। अगर आप फ़ॉरेन में आना चाह रहे हैं तो ये सब आपको सुविधाएं नहीं मिलेंगी यहाँ पर। यहाँ पर आके आपको सारा घर का काम करना पड़ेगा, झाड़ू पोछा बर्तन लॉन्ड्री खाना, इवन ये तो हो गया घर का काम। और बाई चांस आपने एक लैंडेड हाउस में आके आप रह रहे हैं तो आपको घर के काम के साथ साथ घर के बाहर का भी काम करना पड़ेगा। यहाँ पर बहुत सारी गार्डनिंग भी करनी पड़ती है। अगर आप आपके घर में अगर गार्डन है तो आपके घास आ जाती है, उस घास को काटना पड़ता है और वो भी कोई छोटा मोटा काम नहीं होता, तो वीकली आपको उसके लिए भी टाइम निकालना पड़ेगा। तो ये प्रिपेयर होके आइए कि आपको सारा वन टू ऑल काम जो है वो खुद ही करना पड़ेगा। अगर आप सिंगल हैं तो खुद करेंगे, अगर आप शादीशुदा हैं, आपके पार्टनर है तो वो आपके साथ हेल्प करेंगे और ऐसे घर आपका जो है चलेगा, ठीक है। साथ ही बात कर लेते हैं अपने पास कारपेंटर, इलेक्ट्रीशियन, प्लम्बर, ये भी आपको कभी कभार खुद ही बनना पड़ेगा। फॉरेन के अंदर आपको अगर पता नहीं है तो आपको बता दूं, सर्विसेज लेबर बहुत महंगी होती है, स्पेशली इन वाइट कंट्रीज़ के अंदर, Australia, New Zealand, Canada, USA के अंदर। अगर आप ये सर्विसेज बाहर से हायर करते हैं, कभी आपका घर में कुछ ख़राब हो गया, मान लो आपको इलेक्ट्रिशियन की ज़रूरत है या कोई प्लम्बिंग वर्क आपने घर में करवाना है, तो आप ये मान करके चलिए कि आपको अपने महीने की आधी जो सैलरी है वो सेट असाइड करनी पड़ेगी इन सर्विसेज को अगर आपने हायर करना है। ये बहुत ही एक्सपेंसिव होती हैं ये सर्विसेज। तो इसलिए आपको ये मेरी एडवाइस है कि आप थोड़ी बहुत नॉलेज अगर इंडिया से आ रहे हैं तो ले कर के आइए। आपको थोड़ा बहुत घर का काम जो है वो आना चाहिए, फिक्स वगैरह चीज़ें करनी आनी चाहिए।
मेरा रिसेंटली बाथरूम का जो है वो पाइप लीक हो गया था, तो मैंने प्लम्बर को बुलाया, उसने एक वॉल्व जो है उसको ठीक करने के मेरे से टू हंड्रेड डॉलर चार्ज किए, जो कि इंडियन रुपीज़ में आपको मैं बता दूं बनते हैं अराउंड टेन थाउजेंड। तो इतनी महंगी है, मतलब you can't even think कि आप बाहर से किसी प्लम्बर इलेक्ट्रीशियन को बुलाओगे और इनसे ठीक करवाओगे। हाँ ठीक है, अगर कभी बहुत ही ज़रूरत पड़ जाए कि अब पता है कि आपसे नहीं हो पा रहा, ये ऐसा काम नहीं है कि आप डीआईवाई में कर सकते हैं, तो फिर तो बुलाना पड़ेगा, उसके बाद कोई ऑप्शन नहीं है। एज़ लॉन्ग एज़ अगर आप खुद फिक्स कर सकते हैं चीज़ों को तो आपको खुद ही करना पड़ेगा। तो आपको एक किस्म से कारपेंट्री भी आनी चाहिए, इलेक्ट्रीशियन का काम भी आना चाहिए, प्लम्बिंग का काम भी आना चाहिए, अगर आपने इन कंट्रीज़ के अंदर सर्वाइव करना है। ठीक है, नेक्स्ट बात कर लेते हैं गाइस, अगर मान लो आप इंडिया से आ रहे हैं, ऑफ कोर्स आप एक फूडी भी होंगे, स्ट्रीट फूड किसको पसंद नहीं होता। मैं इंडिया में जाती हूँ, मैं तो अपना एक साल में एक ट्रिप लगाती हूँ, सिर्फ अपना स्ट्रीट फूड खाने जाती हूँ। मेरे को तो इतना अच्छा लगता है जब हम वहाँ होते हैं। मैं बिलोंग करती हूँ दिल्ली गुड़गांव से और बेसिकली मेरा नेटिव जो है वो पंजाब है। आपको पता है हम पंजाबी लोग कितने फूडी होते हैं, हमें गोलगप्पे, चाट, पापड़ी, अपना वहाँ की ऑथेंटिक मिठाइयाँ बहुत पसंद हैं। तो अगर आप वहाँ से आ रहे हैं तो ये भी प्रिपेयर अपने आप को करके आना, यहाँ आपको वो ऑथेंटिक टेस्ट नहीं मिलेगा। मैं ये नहीं कह रही कि आपको ये खाना नहीं मिलेगा, खाना मिल जाएगा, पर ये टेस्ट में कहीं भी, भी आपके ऑथेंटिक टेस्ट के आसपास भी नहीं होता। मतलब यहाँ के लोगों के पास वो, वो टेस्ट नहीं है जो हमें अपनी होम कंट्रीज़ में मिलता है। तो अगर हो सके तो कैमल की तरह अपने अंदर फूड को स्टोर करके आइएगा, ताकि अपनी मतलब पूरी अपना अपने आप को सेटिस्फाई करके आओ, सो that आपका you know कुछ महीने तक अगर आप यहाँ रह रहे हो तो आपका काम चल जाए। मैं तो यूजुअली साल में एक बार ट्रिप लगाती हूँ, कभी-कभी साल में दो बार भी इंडिया का ट्रिप लगा लेती हूँ। और मेरे को मेन ये होता है कि जाके सबसे पहले मुझे स्ट्रीट फूड ट्राई करना है, तो आपको वो चीज़ की दिक्कत आएगी। हाँ, अगर ये भी बात बता देती हूँ, अगर आप स्ट्रीट फूड बाहर खाने जाते हो टेस्ट तो आपको मिलेगा नहीं, पर यहाँ पर फूड जो वो एक्सपेंसिव भी है। आपको बताती हूँ, एक डोसे की जो कॉस्ट है वो सेवनटीन डॉलर है, ठीक है। मैं इससे पहले सिंगापुर में रहती थी, वहाँ पर बहुत चीप था, वहाँ पर around four to five dollar एक अच्छा डोसा मिल जाता था। यहाँ पर अगर आप New Zealand में एक डोसा खाने निकलोगे तो सत्रह डॉलर का एक डोसा मिलेगा, जो कि बहुत ही एक्सपेंसिव मुझे तो लगा। इससे अच्छा हम घर पे खुद बना लेते हैं, बैटर वगैरह लेके आओ। अगर आपको थोड़े से भी कुकिंग के स्किल्स हैं, आप ये सारा जो काम है घर पे भी कर सकते हैं। तो ये एक फ़ाइट रहती है खाने को लेकर के। अच्छा, नेक्स्ट हम बात करते हैं गाइज, यहाँ पर आपको बहुत होम सिकनेस भी फील होगी, स्पेशली कब, जब हमारे फेस्टिवल्स आते हैं, दिवाली है, दशहरा है या फिर नवरात्रि आते हैं, तो हम अपने होम कंट्री को मिस करते हैं, क्योंकि आपको पता ही नहीं लगेगा यहाँ पर दिवाली दशहरा, क्योंकि ये गोरे लोग तो नहीं मनाते। कब दिवाली आई कब दशहरा आया आपको पता ही नहीं लगेगा आप कब चले जाएगा। अभी हम तो जो है वो Indian community के बीच में रहते हैं, तो हम जैसे गुरुद्वारा चले गए, टेम्पल चले गए, वहाँ जाके कुछ स्पेसिफिक प्लेसेस पे ही पता लगता है। अदरवाइज़ आप घर के बाहर निकलेंगे आपको कुछ नहीं पता लगेगा कि अच्छा आज कोई बड़ा फेस्टिवल है। हाँ, आपकी एक मान लो इंडियन या पंजाबी कम्युनिटी में रहते हैं तो आप अपने गेट टुगेदर रखिए फेस्टिवल्स पे, तो इस हिसाब से अपना आप चीज़ों को मैनेज कर सकते हैं। अदरवाइज़ आप बहुत होम सिक फील करेंगे फेस्टिवल्स के दौरान। अब इंडिया में रहते हैं तो कोई ना कोई शादी भी आ जाती है, तो शादी कभी किसी की शादी आ गई, कभी किसी की फैमिली में शादी आ गई, तो एक मन उससे क्या हो जाता है, बहल सा जाता है। यहाँ पर शादियाँ भी हम बहुत मिस करते हैं। जब हमारे फैमिली फ्रेंड्स लोग फ़ोटोज़ भेजते हैं तो थोड़ा लगता है यार हमें भी वहाँ होना चाहिए। तो ये एक चीज़ जो आप बहुत मिस करने वाले हो। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं गाइज़, <clears throat> अगर आप फॉरेन कंट्री में सेटल हो रहे हैं तो आपको ये मन बना के आना, आपको यहाँ पर बहुत अच्छे फ्रेंड सर्कल होना चाहिए। अगर आपका यहाँ पर अपना फ्रेंड सर्कल नहीं है तो सर्वाइव करना बहुत मुश्किल हो जाता है, ठीक है। I know कि अच्छे फ्रेंड्स बहुत आ, मुश्किल से मिलते हैं, थोड़ा टाइम लगता है एक फ्रेंड्स को आ, बनने में या लोगों को समझने में, पर आपको अपनी तरफ से कोशिश करनी है कि अगर आपको लॉन्ग टर्म फॉरेन कंट्री में रहना है, आपको अपने बच्चे यहीं पर रेज़ करने हैं, यहीं पर सेटल होना, तो आपके पास एक अच्छा फ्रेंड सर्कल ज़रूर होना चाहिए। अच्छा फ्रेंड सर्कल होगा तभी आपका टाइम निकलेगा, नहीं तो आप बहुत लोनली फील करोगे। टचवुड हमारा तो बहुत अच्छा सर्कल बना हुआ है, क्योंकि आ, मेरे हस्बैंड की जो कंपनी थी उन्होंने इंटरनल ट्रांसफ़र ली थी, तो उनके वहीं से फ्रेंड्स हैं। मैं आई थी, मैं यहाँ पर मैंने जैसे कंपनी ज्वाइन की तो मेरी कंपनी से बहुत सारे फ्रेंड्स बन गए, तो हम काफ़ी इंडियन और पंजाबी लोगों को जानते हैं, तो टाइम इससे निकल जाता है। आपने ये कोशिश करनी है कि आपने लोगों के साथ मिंगल होना है, अपने लाइक माइंडेड पीपल के साथ आपने फ्रेंडशिप करनी है, ठीक है। तो ये एक पॉइंट है। नेक्स्ट हम बात करते हैं गाइज यहाँ की एक और बड़ी जो स्ट्रगल है, यहाँ पर सब कुछ बंद हो जाता है पाँच बजे, ठीक है। वीक डेज पे मंडे, ट्यूसडे, वेंसडे सब कुछ आपको पाँच बजे तक बंद रहेगा। थर्सडे और फ्राइडे जो है मॉल्स और शॉप्स खुली रहती हैं रात के नौ बजे तक। हम एशियन लोगों को ये आदत होती है कि हम जो शॉपिंग करने निकलते हैं वो तो निकलते ही हम पाँच बजे हैं, तो बाय the time हम लोग निकलते हैं सब कुछ यहाँ बंद हो चुका होगा। सिर्फ कैफ़ेज़ खुले रहते हैं या फिर रेस्टोरेंट्स खुले रहते हैं। अगर आपने शॉपिंग के लिए कुछ लेना है, ग्रॉसरी शॉप्स पे जाना, जो मेजर बड़ी बड़ी ग्रॉसरी स्टोर्स होते हैं वो बंद हो जाते हैं। तो ये एक आदत है आपने अपनी आ, अगर छोड़ दोगे तो अच्छा। मुझे तो अभी चार साल हो गए हैं यहाँ रहते, मेरी तो आदत अभी तक नहीं छूटी। अभी भी मैं अगर शॉपिंग करने निकलती हूँ तो चार बजे तैयार होके साढ़े चार हम गाड़ी में बैठते हैं, और मेरे हस्बैंड हमेशा मेरे से लड़ते हैं कि इतनी लेट हम क्यों निकलते, क्योंकि वही आदत है, आदत नहीं जल्दी छूट सकती। पाँच बजे सब कुछ बंद हो जाता है, तो सबसे पहले आपको प्रिपेयर करके चलो, अगर शॉपिंग के लिए या कुछ ख़रीदारी करनी है तो मॉर्निंग टाइम पर यहाँ लोग प्रेफर करते हैं। मॉर्निंग टाइम यहाँ पर पीक टाइम होता है, उसी टाइम आप अपना शॉपिंग वॉपिंग करके काम ख़त्म कर लो तो अच्छा है, ठीक है। नेक्स्ट गाइज मैं आपको बताती हूँ, यहाँ पर एक विंटर्स यहाँ का जो वेदर है वो बहुत ही अनप्रिडिक्टेबल वेदर है, स्पेशली New Zealand का।
सुबह गर्मी है, रात को ठंड है, बीच में बारिश लग रही है, तो कुछ पता नहीं लगता। जैसे हमारे इंडिया में एक प्रॉपर गर्मी है तो गर्मी का सीज़न आता है, सर्दी है तो सर्दी का सीज़न आता है। यहाँ की जो विंटर्स है थोड़ी सी डिप्रेसिव विंटर्स है, उसका रीज़न ये है कि वेट विंटर्स हैं। हमारे जैसे इंडिया के अंदर सर्दी है तो धूप निकल गई है, बंदा ठीक है अपना धूप में बैठा अच्छे से अपना सर्दियों वाले फ्रूट्स इंजॉय किए, वेजीज इंजॉय की, तो सर्दियों की अपना वो गुड़ गच्चक इंजॉय की। यहाँ पर ऐसा नहीं है, सुबह गर्मी है शाम को सर्दी है, तो ये दिक्कत रहती है। अगर सर्दी भी ऐसी है कि बारिश हमेशा ही चलती रहती है तो तीन महीने तो बहुत ही मिजरेबल वेदर रहता है कि मतलब मुश्किल हो जाता है, आप बाहर भी नहीं निकल सकते। तो वो आपने अपने आप को प्रिपेयर करके आना है कि वेदर यहाँ का बहुत अनप्रिडिक्टेबल है। अपने साथ हो सके तो हमेशा एक जैकेट कैरी करनी पड़ती है, क्योंकि आपको पता नहीं सुबह आप जब निकले हो तो गर्मी थी, अब रात को आते आते ठंड हो जाएगी, क्योंकि ठंड भी इतनी कड़क पड़ती है कि बिना जैकेट के बुरी हालत हो जाती है। तो ये एक चीज़ थी। नेक्स्ट आपको बताती हूँ गाइस, अगर आप इंडिया से आ रहे हैं तो अपना वो घिया पेठा थोड़ी करेले भिंडी अच्छे से खा के आओ। यहाँ पर वो मिलती बहुत मुश्किल, अगर मिलती है तो बहुत एक्सपेंसिव है। यहाँ की वो जो लग्जरी वेजिटेबल्स है, घिया पेठा तोरी करेले और भिंडी, महँगी मिलती है और बहुत कम टाइम के लिए यहाँ पर आती है, क्योंकि गर्मी कम पड़ती है, ये गर्मियों की वेजिटेबल्स है तो शॉर्ट टाइम के लिए आती है। तो अपनी वो उसकी अपना पूरी करके आओ वहाँ से क्रेविंग्स, यहाँ आपको वो मिलेगी नहीं। यहाँ पर मोस्टली आपको दालों वगैरह पर रिलाई करना पड़ेगा। फ्रूट्स में मैंगो बहुत शॉर्ट टाइम के लिए आता है तो मैंगो भी अच्छे से खा के आओ, watermelon, musk melon, honey dew, ऐसे फ्रूट्स जो अच्छे से खा के आओ। यहाँ पर जो मिलते हैं फ्रूट्स वो हैं कीवी, चेरी, एप्पल, ये अच्छी उसमें मिल जाते हैं, इसका थ्रू आउट सीज़न रहता है। पर ये जो मैंने फ्रूट्स बताए गर्मियों वाले, ये आपको नहीं मिलेंगे। अच्छा है अपना वहाँ से खा के आओ, अपनी क्रेविंग सेटिस्फाई अपने आप को करके आओ, ठीक है। तो अब बात करते हैं कि हाँ जी हम यहाँ पर क्यों रह रहे हैं। थोड़े से मैं आपको पॉजिटिव पॉइंट्स भी बताऊंगी। ऑफ कोर्स हमारा सबसे पहला रीज़न है फाइनेंशियल बेनिफिट आपको रहता है। अगर आप किसी फॉरेन कंट्री में रह रहे हो तो ऑफ कोर्स आप डॉलर्स में कमाओगे, आप अच्छे पैसे बना पाओगे, तो ये एक बहुत बढ़िया चीज़ है, आपकी फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रहती है, ठीक है। नेक्स्ट ऑफ कोर्स आपको पता है सड़कें साफ़ है, हवा अच्छी है, पानी अच्छा है, पोल्यूशन बिल्कुल नहीं होता। रोड्स पर अगर लोग ड्राइविंग भी कर रहे हैं तो पूरा रूल्स को फॉलो कर रहे हैं, एक वो क्राउड नहीं है। मैं दिल्ली को बिलोंग करती हूँ, मुझे पता है दिल्ली में बहुत बहुत बुरे वाला क्राउड रहता है, बहुत गंदे वाला ट्रैफिक रहता है, तो वो चीज़ें यहाँ पर नहीं है। एक आ, अच्छी क्वालिटी ऑफ लाइफ आप लीड कर सकते हैं। नेक्स्ट आपको बताती हूँ, यहाँ पर वर्क लाइफ बैलेंस बहुत अच्छा रहता है लोगों का। अगर आप जॉब कर रहे हैं तो आपने नाइन टू फाइव ही जॉब करनी है, ऐसा नहीं है कि पाँच बजे के बाद भी आपको कोई बोलेगा कि आप ऑफिस का काम करो।
पूरे टाइम टू टाइम यहाँ पर लोग जॉब करते हैं। पाँच बजे के बाद आपको ना कोई आपका कलीग, ना आपका मैनेजर, ना आपके ऑफिस से आपको कोई डिस्टर्ब भी नहीं करेगा। अगर उनको आपसे काम भी है तो वो प्रॉपरली आपको पहले अपोलोजाइज़ करेंगे, फिर उसके बाद आपसे कुछ पूछेंगे फ़ोन पे। तो एक वर्क लाइफ बैलेंस यहाँ पर बहुत अच्छा है। टाइम टू टाइम सारे काम होते हैं, अपना ऑफिस जाओ, घर आओ, घर का काम करो, ठीक है, ये बात हो गई। उसके बाद नेक्स्ट आपसे बात बताती हूँ, यहाँ पर ह्यूमन की जो लाइफ की वैल्यू है वो बहुत ज़्यादा है। यहाँ का जो हेल्थ केयर है बहुत अच्छा है। ऐसे नहीं है अगर आप आ, आपको खांसी जुकाम हल्का सा बुखार लगा तो आपको वो एंटीबायोटिक्स दे देंगे, नहीं, बड़ी बड़ी इंजेक्शन लगा देंगे, नहीं। आपको वो मोस्टली यही कहते हैं कि इनको छोटी छोटी दवाइयों से ट्रीट किया करो, घर की रेमेडीज़ करो। मतलब ओवरऑल हेल्थ केयर यहाँ का बहुत ही बढ़िया है। बिन मतलब के बेफजूल वो दवाइयाँ यहाँ नहीं देते जो कि कल को साइड इफ़ेक्ट कर जाएं। तो ये चीज़ मुझे यहाँ की बहुत अच्छी लगी। तो ये तो जो मेन पॉइंट्स थे मैंने आपसे डिस्कस किए जिसकी वजह से हम यहाँ रह रहे हैं। हाँ, स्कूलिंग भी यहाँ की बहुत अच्छी, जो मैं बताना भूल गई, बच्चों का जो एजुकेशन सिस्टम है वो बहुत बढ़िया है। आप अपने बच्चे अच्छे से रेज़ कर सकते हैं, अच्छी एजुकेशन उनको प्रोवाइड कर सकते हैं और मोस्टली स्कूलिंग यहाँ पर फ्री ही रहती है। तो ये बहुत सारे बेनिफिट्स हैं फॉरेन कंट्री में रहने के, पर साथ साथ एक स्ट्रगल भी है, एक फ़िज़िकल और मेंटल स्ट्रेस भी रहता है जो मैंने आपको बताया है। तो I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आए हो। I hope कि मैंने आपको कुछ इंसाइट्स दिए हैं इस वीडियो के अंदर। वीडियो को बनाने का मकसद आपको डीमेट मोटिवेट करना नहीं था, बस आपको थोड़ा सा अवेयर करवाना था कि यहाँ की लाइफ कैसी रहती है। तो फिर मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and bye bye.